पिन्हरता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा दोश्ट असुरों, तुम्हें तुम्हारे काल से भेट कराने के बाद ही विश्राम करेंगी हम विश्राम करने मिवश्राम करी ऎ परते पर धुम्हारे किवाँ विशचे ए՝ेश काली करेंगी हम म puòेंदे टे टे भेशर JOSH थे मुचला मैंन तुम्हारे । जरयात! हुआ जा लगे लिए। मेरे प्रभू, मेरे विगन हर्ता, मुझे ज्यात है कि जब तक आप यहाँ हैं, मेरे किसी भी कारे में कोई विगन नहीं उद्पन होगा और मैं अपने अगले लक्षय, प्रभू महाशिव का वाहन यग करने में भी सपल होगा अपने प्रफ। तो पिदिया रंभ हो चुकी है शीग्र यग कावी शुबारंभ होगा सबी मेरी योजना के अनुसार हुआ तो इस मुझे समय में ये दीविया साथ सिंदूर आसुरों से ही युद्ध करती रह जाएंगी और मैं प्रभू महाशिव के साक्षा दर्शिन प्राप्त करने में सबल हो जाओंगा जे माता पराशक्ती जे श्री माता ललिता जे मा ललिता जे माता पराशक्ती काहताना मैं अवार को जब आस। काहताना मैं अवार को जब आस। माता, यह कैसा दिव्यकवच्छ है, माता, जिसे हम भी नहीं भेद पा रही है अब आप ही हमारा मार्व देश्चन कीजिये, माता इन सभी ने तो अपने तन पर श्री गडेश के चरण सिंदूर को धारण किया है इसलिए हमारे अस्त्रों के प्रहारों से सुरक्षित प्रहारों यहार जब तक विग्धर्थता श्री गडेश का यह सिंदूर के शरीर पर रहेगा धाल बनते मुक्त लेजिद्डशा करता रहे प्रभू श्री गडेश के मुख पर को दोधेगा वावक कहीं मेरे लिए कोई संकाठतर करते प्रभू यदि मुझसे कोई भूल हुई है तो शमा कर दीजिए किन्तु भक्ति के फल का इतना लाब उठाना तो चलता है मुझे शमा कर दीजिए माता ये असुर मुझे और मेरे आशीरवाद का लाब उठाकर आपके लिए कड़नाई उत्पन्न कर रहा है किन्तु मुझे आशा है आपकी किरिपा से देवी माताएं इस कड़नाई को दूर करने का कोई उपाय अवश्य ढून लेंगी चल और धूर्टता का प्रयोग कर तुमने गड़ेश जी की शक्ति को अपना कवज बनाया है किन्तु जब वो कवज हट जाएगा तो अपनी रक्षा कैसे करोगे नहीं नहीं ये संभव है हमारे कवज को ओई नहीं हटा सकता ये संभव है कि तुम्हारी माया को तुम मिटा दिया मैंने अब तुम्हारा कवच शेशे है कि यह सिंदूर का कवच बहुत शक्तिशाली है इसे धोने के लिए हमें और बल का प्रयोग करना होगा कि देवराजेंद्र संकोच मत कीजिये देवराजेंद्र शीक्र वर्शा उत्पन कीजिये हो मैं दिय देवरा क्वच शेवरा करना है हो मैं देवराजेंद्र वर्शा शे हो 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 माता, इतके शरीर से गणेची के चरन का सिंदूर धुल क्यों नहीं रहा है? इंद्र दे पर कुछ अधिकी विश्वास था इन देवी को लेकिन अब तो विश्वास भी भंग हो गया तुमने तो केवल जल ही बाया है किन्तों हम तुम्हारा रक्त बाहाएंगे ये तुम्हारी बर्चा कराने की युक्ती तो वियर्थ गई अब हमारा सामना कैसे करोगी आप हमारे द्वारा तुम्हारा अंत निश्यत है मैं समस्त ब्रह्मांडों के सभी इंद्रदेवों का आवाहन करती हूँ शीगर वर्शा करिए कितना भी पर्यास कर लो देवी गनेश जी का अशिरवाद है ये सिंधूर इतनी आसानी से नहीं धुलने वाला इन देवियों का ये पर्यास भिया सफल हो तभी संपूर्ण होगा मेरा ये महायज्य और जैसे ही मेरे प्रतिरूपों की हठेलियों पर स्थित अगनी अपनी पूनता प्राप्त करेगी मेरे महायज्य की अगनी प्रजवलित हो जाएगी भले ही तुमने गनेश की सिंदूर से अपने असुरों को सुरक्षित कर दिया है पर अदुछल से प्राप्त किया गया आशीश कभी कोई काम नहीं आता हम आता कि यह कैसे संभाव है हमारे शरीर सेद दिवी सिंदूर कैसे दूल रहा है इस तरह तो हमारा कवच मिक्सी जाएगा अब हम इन दिव्यों के सामने आस रक्षित हो जाएंगे एंद्रादेर यह अगनियास तरह क्यों हो रही है रुक्यों गए असुरूफ आगे बढ़ो आगे बढ़ो और वार करो हम पर कहीं गडेश जी के इस चरण से दूर के साथ तुम्हारा एहंकार भणा दुसाहस भी तो नहीं धुल गया नहीं मुझे कोई जिनता नहीं क्योंकि जब स्वैब विगनार्था श्रीकडेश जी है यहां तो मेरे कारे में विगन कैसे आ सकता है मैंने कहा था ना भंडासुर युद्ध में विजय उचेति युक्ति और रनीती से प्राप्त होती है छल या कपट से नहीं ना कोई युक्ति ना छल ना धूर्तता और ना ही कोई चतुराई प्रभू मुझे तो बस आपके हाशिरवात की आवश रकता है और वो तुम्हें लेकर ही रहूंगा वक्रतुंड महा कयाय सूर्य कूटी समप्रभ निर्विघनम कुरू मेदेव सर्वकार्य शू सर्वदाद अम्हाशिवाइनमा अम्हादीशंकराइनमा अम्हादीशंकराइनमा बंडा सुर्जोवी कर रहा है अनुचित है फिर भी मैं से आशीश देने के लिए विवश हो रहा हूँ जब तक ये मुझ से छल से आशीश प्राप्त करता रहेगा मैं माताओं के लिए व्यर्थी बाधाएं उत्पन्न करता रहूँगा मैंने कहा था न ब्रभू जहां आप है वहां प्राजय होई नहीं सकती अब देखिए योद भूमी में भी मेरे योदा वश्य सफल होगी प्राजय होगी उन देवियों को लगा था के सिंदूर दुल जाने से मेरे असुर परास्थ हो जाएंगे किन्टू उन्हें इस नवीन उपाय के बारे में क्यात नहीं था अब ये कैसा प्रकाश है इसने माताओं की द्रश्टी को बाधित कर दिया है यहां इतना तीवर प्रकाश कैसे उत्पन्न हो रहा है क्या भंडा सुर इस प्रकाश का भी कोई अनुचित लाब उठा रहा है यह है मेरे बलाह का सुरो का सरवादक शक्तिशालिय अस्त्र सुर्यदेव का अपार तेज मेरा अनुमान उचित्था इस प्रकाश से मताओं की कटनाई अबढ रही है किन्तु एक मात्र सुर्यदेव का तेजी इस अपार प्रकाश का कारण बन सकता है आपने सरवादा उचित कहा प्रभू यह प्रकाश सुर्यदेव से ही प्राप्त किया है इनोंने इनका जन्म होते ही इनकी माता किकसी ने इने सुर्यदेव की तपस्या करने का आदेश दिया और इन आग्याकारी पुत्रों ने तत्काल अपनी माता की आग्या का पालन किया ओम आशकराय पुत्रों आशकराय पुत्रों पालन किया पुत्रों पुत्रों पूर्टों अधित्याय विद्मय है सहस्त्र किरण्य धीमही तन्नो सूर्य प्रचोदयात ओम् एनाम सूर्य देव एल्यान मैं तुम्हारे कठूर तब से प्रसंद हो मुझसे क्या बर्दान चाहते हैं रभू हमें अपने प्रकाश का बर्दान दीजिए जिसकी दृष्टे रख हमने इतनी कटोर साथना की है ओ प्रकाश जो सामने आए तो नेत्रस्वता बंद हो जाए जिसकी आवा से कुछ भी दिखाए ना दे तथास तथास जो हमारे सामने आएगा हमारे बर्दे प्रकाश से बिकल जाएगा यह तुष्टासूर बाताओं की माता पर मेरे प्रकाश से ही लक्सादरे है तुम देवियों का खेरे यही सबाब करेंगे हम सुरियो देव के बढ़ते प्रकाश से यहां सब कुछ बस्मख कर देंगे उसमें सर्वप्रतम होंगे तुम्हारे अस्तरा और उसके उप्राद तुम्हारी अस्तियों को बस्मकार तुम्हारा अस्तित्व ही मिटा देंगे माता इस भयाना काक्रमन का सामना कैसे करेंगी ये देविया इस कठिन समय में हमारा मार्क दर्शन करने की कृपा कीजी देवी मंत्री नप द्रिष्टी प्रकाश से किन्तु जब प्रकाश के आभास एक गहन अंधकार उत्पन होता है तब द्रिष्टी द्वारा उत्पन ये सभी भेद मिट जाते और किसी भी भिनिता का कोई आभास नहीं रहता तब मेरी संपून रचन एक हो जाती अब समय आ गया है उस सत्य रूपी अंधकार द्वारा असत्य रूपी प्रकाश पर विजय प्राप्त करने का हमाढ़ा नहीं से भार्ड ये से नहीं है जो कि जो मत एंधकार उत्पोफिण a.m संपार Woo एंध кभिले जो जिनिते अ's एंधकार इनिती अस्ता है इन्म एंदासे नहीं से प्र preventing जाएं इनिते ङुँ सा इन्म आड zwischen प्रेणकार उिमाई आद्ष एंधकेू जूट के आवरण के साथ सचकी रडाई कदा भी नहीं जीती जा सकती जा से भी नाजी जश्व फित जीके शेती है तो को एंगी जीती पर भी नहीं जीती जोपी मिनसा, जासी नहीं जा सकती